Hello everyone, today we are coming back with our lecture number 5 of this series, that is a microcontroller 8051. Okay, तो इसका ये लेक्चर नंबर 5 है। Microcontroller 8051 का आज के लेक्चर में हम लोग देखने वाले Data Transfer Rate एक टॉपिक है, देन RS-232 ये एक्चुअल में क्या होता है इसे डिटेल में देखेंगे आज के टॉपिक में। ओके, RS-232। तो अभी, अ, नेक्स्ट अभी देखते हैं first slide, Data Transfer Rate. Okay, तो डेटा किस रेट से ट्रांसफ़र होता है उसे क्या बोलते हैं वो देखेंगे आज इसमें। ओके, तो देखो फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा है यहाँ पे, the rate of data transfer in serial data communication. हमने सीरियल कम्युनिकेशन स्टार्ट किया था। सीरियल मतलब कैसा, अ, बीट बाय बीट ऐसे जाता है। ओके, वन बाय वन ऐसे डेटा ट्रांसफ़र होता है, उसको सीरियल डेटा कम्युनिकेशन बोला जाता है। तो सीरियल डेटा कम्युनिकेशन है उसको क्या बोलते हैं, देखो उसका जो रेट रहता है डेटा ट्रांसफ़र का, उस रेट को ही क्या बोला जाता है, बीपीएस, मतलब बिट्स पर सेकंड, मतलब पर सेकंड कितने बिट्स ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। ओके, कि डेटा के कितने बिट्स पर सेकंड ट्रांसफ़र हो रहे हैं उससे बोला जाता है बिट्स पर सेकंड। और इसको और एक चीज़ है, और एक क्या बोला जाता है तो टर्मिनोलॉजी है, अनदर वाइडली यूज टर्मिनोलॉजी और बीपीएस इज बॉड रेट, मतलब बिट्स पर सेकंड है ना, उसके लिए और एक टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है, उसे बोला जाता है baud rate. Mostly baud rate use किया जाता है प्रोग्रामिंग के लैंग्वेज में, बॉड रेट ही बोला जाता है कि, अ, कितना बॉड रेट है। बॉड रेट मतलब कितने बिट्स एक टाइम पे, एक सेकंड में कितने बिट्स ट्रांसफर हो रहे हैं, उसको ही बोला जाता है बॉड रेट। ओके, मतलब बॉड रेट का मीनिंग क्या है, बिट्स पर सेकंड, उसी का मीनिंग बॉड रेट है। मतलब पर सेकंड कितना डेटा, कितने बिट्स एक्चुअल में ट्रांसफर हो रहे हैं, उसे बोला जाता है, अ, उसका बॉड रेट। अभी नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, however the baud and BPS rates are not necessary equal. Okay ना, ये जो है ना बॉड रेट है और बीपीएस रेट है वो एक्चुअल में इक्वल ही है, बट वो इतना करेक्टली नहीं रहता। ओके, नॉट नेसेसरी इक्वल, हमेशा इक्वल ही आए ऐसा नहीं है। But this is due to the, the fact that baud rate is the modern terminology. Baud rate जो है ना वो मॉडर्न टर्मिनोलॉजी है, यहाँ पे आर कर देना, मॉडर्न है ये आपके लिए। ओके ना, ये वर्ड यहाँ पे करेक्शन कर लो, मॉडर्न है, मॉडर्न टर्मिनोलॉजी मतलब ये मॉडर्न लैंग्वेज में बॉड रेट बोला जाता है। And is defined as the number of signal changes per second. Okay, तो बॉड रेट का एक्चुअल मीनिंग यहाँ पे बताया गया है। देखो इसकी डिफिनेशन क्या है, defined as the number of signal changes per second, मतलब बिट पर सेकंड मतलब कितने भी बिट्स जा रहे हैं वो, बट एक्चुअल में बॉड रेट मतलब क्या रहता है, number of signal changes per second, per second कितना सिग्नल चेंज हो रहा है उसमें, उसे बोला जाता है उसका बॉड रेट। इसलिए बोला गया है कि बॉड रेट और बीपीएस जो है ना बिट्स पर सेकंड, वो दोनों सेम होंगे ऐसा नेसेसरी नहीं है। ओके, मोस्टली सेम होते हैं बट नेसेसरी नहीं है। तो यही चीज़ें इसमें एक्चुअल में बताई गई है। ओके, बॉड रेट का डेफिनेशन बताया गया है। एक्चुअल उसका डेफिनेशन क्या है, it is defined as the Number of, uh, signal changes per second, मतलब पर सेकंड, uh, कितने नंबर, uh, सिग्नल चेंजेस हो रहे हैं, ओके, वो एक्चुअल में क्या बताता है हमें उसका बॉड रेट। देन नेक्स्ट है, देखो एक और एक पॉइंट है, वो क्या है, इन मॉडर्न्स, ये एक्चुअल में मॉडर्न टेक्नोलॉजी कर दो यहाँ पे, ओके ना, ये चेंज कर देना मॉडर्न टेक्नोलॉजी, ओके, ये वर्ड एक्चुअल में मॉडर्न टेक्नोलॉजी आएगा। In modern technology a signal changes, a signal change of a signal sometimes transfer several bits of data, okay, मतलब ये क्या होता है, सिग्नल चेंज होता है सिग्नल्स का, ओके, तो वो टाइम क्या करता है, वो बहुत सारा डेटा एक टाइम पे वहाँ पे वो ट्रांसफ़र कर देता है, ओके। ये कहाँ पे हो जाता है सिर्फ <clears throat> ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी, आज के मॉडर्न टेक्नोलॉजी में ये चीज़ पॉसिबल, ओके, कहाँ पे कि सिग्नल चेंज होता है और बहुत सारा डेटा एक साथ ट्रांसफ़र हो सकता है, ओके। तो यही चीज़ें यहाँ पे हमने Data Transfer Rate में देखा था। इसके और कुछ पॉइंट्स है डेटा ट्रांसफ़र के, इसमें देखो ये वाले में हमने क्या क्या देखा, बीट पर सेकंड क्या रहता है, बॉड रेट क्या होता है, बॉड रेट का एक्चुअल डेफिनेशन क्या होता है, कैसे डेटा ट्रांसफ़र होता है, वो बताया हमने डेटा ट्रांसफ़र। तो यही है। अब Data Transfer Rate के और भी कुछ पॉइंट्स है, वो भी नेक्स्ट, अ, स्लाइड पे देखते हैं। Data Transfer Rate के नेक्स्ट पॉइंट देखो, as far as the conductor wire is concern, देखो जैसे हम लोग एक वायर, कंडक्टिंग वायर कंसिडर करते हैं हमारे डेटा ट्रांसफ़र के लिए, the baud rate and B P S are the same, उसमें तभी हम बोल सकते हैं कि बॉड रेट और बी पी एस वहाँ पे सेम है, okay. And for this reason in this book, मतलब यहाँ जिस बुक से मैंने ये कंसिडर ये लिया है, ओके, तो and for this reason we use the terms B P S and baud interchangeably, इसलिए हम लोग बी पी एस भी यूज़ करते हैं और बॉड भी यूज़ करते हैं, दोनों भी वर्ड्स हम लोग इंटरचेंजेबली मतलब कभी भी यूज़ करते हैं, क्योंकि क्यों, क्योंकि हम लोग कंडक्टर वायर हम लोग यूज़ करते हैं डेटा ट्रांसफ़र के लिए। The data transfer rate of a given computer system depends on communication ports incorporated into the system. मतलब जो डेटा ट्रांसफ़र रेट्स है, ओके, वो कोई भी अगर क-, कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए, कंप्यूटर सिस्टम के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वो, तो वो एक्चुअल में किस पे डिपेंड करता है, कम्युनिकेशन पोर्ट्स, जो पोर्ट्स यूज़ करते हैं, ओके, उस पे डिपेंड करता है कि कितना डेटा एक्चुअल में ट्रांसफ़र किया जाएगा, ओके। तो, तो यही चीज़ है कि बॉड और, अ, बी पी एस दोनों सेम कैसे, बॉड रेट और बी पी एस, तो एक तो है कि हम लोग कंडक्टर वायर यूज़ करते हैं, ओके, इसलिए यहाँ पे, अ, इस बुक में जहाँ से कंटेंट लिया है इसमें क्या किया हमने, बी पी एस और बॉड ये दोनों इंटरचेंजेबली यूज़ किए, मतलब कहीं पे बी पी एस यूज़ किया, कहीं पे बॉड यूज़ किया, ओके ना, दोनों का मीनिंग भी सेम हो गया है। द Data Transfer Rate यहाँ पे देखो क्या है, जो एक्चुअल में कम्युनिकेशन पोर्ट्स पे डिपेंड करता है, ओके, जो कंप्यूटर सिस्टम में Data Transfer Rate है वो एक्चुअल में कम्युनिकेशन पोर्ट्स पे डिपेंड करता है।
अभी नेक्स्ट देखो क्या लिखा है, फॉर एग्जांपल, एग्जांपल एक दिया हुआ है, the early I B M P C और एक्स टी, मतलब आई बी एम का जो, जो एकदम स्टार्टिंग में जो पी सी वी सी आते थे वो सब P C, okay, could transfer data at the rate of hundred to nine six zero zero B P S. तो इस रेट पे एक्चुअल में डेटा ट्रांसफर किया जाता था हंड्रेड से लेके nine six zero zero B P S पे। Okay, in recent years however Pentium based PCs transfer data at rest rates as high as fifty six K B P S. Okay, और रिसेंटली क्या हो गया देखो, पेंटियम बेस्ड पीसीज वहाँ पे यूज़ करने चालू कर गए। ओके, जो पेंटियम वहाँ पे यूज़ किया गया था पेंटियम बेस्ड पीसीज, तो वो उनका रेट कैसा था, बहुत हाई था। उनका रेट कितना था, fifty six K. Fifty six K मतलब कितना हो गया, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, इतना बिट्स पर सेकंड वो लोग ट्रांसफ़र करते थे। ओके, ये पेंटियम बेस्ड पीसीज का एक्चुअल में यूज़ था कि इतना ज़्यादा रेट उसमें ट्रांसफ़र होता, रेट इतने ज़्यादा रेट में डेटा ट्रांसफ़र किया जाता था। It must be noted that in asynchronous serial data communication the baud rate is generally limited to one lakh bits per second. तो ये एक चीज़ नोट करने जैसी है कि क्या है कि असिंक्रोनस सीरियल डेटा कम्युनिकेशन में जो बॉड रेट है वो जनरली लिमिटेड है वन लाख बिट्स पर सेकंड के लिए। ओके, मीन्स एक टाइम पे वो कितने बिट्स वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकता है, एक सेकंड में वो वन लाख बिट्स वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकता है। ओके, सो ये एक्चुअल में एग्जाम्पल एक दिया था आई बी एम पी सी का। ओके, जो एक्चुअल में hundred to nine six zero zero B P S मतलब ऑलमोस्ट वन थाउजेंड के रेंज तक वो वहाँ पे ट्रांसफ़र किया करता था। और अभी के कुछ ईयर्स में क्या हो गया, पेंटियम बेस्ड पीसी चालू हो गए। तो पेंटियम बेस्ड पीसी है उनका कितना है देखो बॉड रेट फिफ्टी सिक्स के तक भी बॉड रेट है। ओके, और वैसे ही अगर हम लोग असिंक्रोनस सीरियल डेटा कम्युनिकेशन का बात करें तो वहाँ पे बॉड रेट बहुत ज़्यादा हो जाती है। ओके, तो वो टाइम पे हमारा बॉड रेट कितना बन जाता है, कभी-कभी वन लाख बी पी एस तक भी हो जाता है। Okay, one lakh, uh, bits पर, uh, बिट्स वहाँ पे पर सेकंड, uh, वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जा सकता है ये हमारे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। ओके, तो ये एक्चुअल में बहुत यूज़फुल है, इसलिए ये एक्चुअल में टॉपिक वहाँ पे किया है। सीरियल डेटा कम्युनिकेशन के लिए बहुत बड़ी चीज़ है, बॉड रेट ज़्यादा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अभी नेक्स्ट देखते हैं RS-232 standards. तो देखो आपने देखा होगा आपके घर में जो अप्लायंसेस होंगे उसमें कुछ कुछ जगह पे या फिर एक पिन रहती है, लैपटॉप को भी एक ऐसी पिन रहती है, इस तरह की पिन देखो दिखते हैं। ओके, इसे एक्चुअल में ड्राइवर की तरह यूज़ करते हैं। ड्राइवर क्यों यूज़ करते हैं, जब हमारे अलग-अलग डिवाइस है उनको कनेक्ट करना है हमें, तो हमें एक कुछ ना कुछ बीच में ये चाहिए, मीडियम चाहिए। तो ये ऐसी वायर्स एक्चुअल में यूज़ की जाती है बड़े-बड़े अप्लायंसेस के लिए, प्रोग्रामिंग जिसमें एक्चुअल में यूज़ होता है वो। ओके, तो इस वायर को एक्चुअल में क्या बोला जाता है, देखो इस तरह से दिखता है, इसे बोला जाता है RS232। Okay, इसको बोला जाता है RS-232 standards. तो RS-232 actual में इसका नाम है। तो देखो फर्स्ट पॉइंट देखो, इसमें अभी कंसिडर करते हैं हम लोग। पहले देख लो कि ये एक्चुअल में दिखता कैसा है। देखो इसमें पिंस भी कितने हैं, एक्चुअल में ये 9 है, वैसे 25 पिंस का भी रहता है। ओके, आगे देखेंगे हम लोग वो भी। तो देखो RS-232 pins कैसा रहता है। To allow compatibility among data communication equipment made by various manufacturers. तो अलग-अलग मैन्युफैक्चरिंग के अलग-अलग इक्विपमेंट बनते हैं, तो उसमें कंपेटेबिलिटी होना मतलब वो आराम से डेटा ट्रांसफ़र किया सक-, जा सकता है, ऐसे होना, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, इंटरफेसिंग करना पड़ता है एक किसी चीज़ को। ओके, वहाँ से इंटरफेसिंग मतलब किसी के साथ कनेक्ट करना पड़ता है उसे। तो वो कनेक्शन बनता कैसे है, तो कनेक्शन बनाने के लिए वहाँ पे एक पिन ये वायर जैसा यूज़ किया जाता है, उसी को बोला जाता है RS-232। ठीक है, इंटरफेसिंग स्टैंडर्ड बोलते हैं इसको, RS-232। और ये बनाया किसने था, was set by the Electronics Industries Association, मतलब EIA in 1960। तो, तो EIA ने, अ, फर्स्ट टाइम ये बनाया था, that is Electronics Industries Association 1960s में बनाया था। ओके, जो एक्चुअल में ड्राइवर का काम करता है। ओके, मतलब अलग-अलग जो मैन्युफैक्चरर्स अपने इक्विपमेंट बनाते हैं तो इक्विपमेंट में जो कंपेटिबिलिटी लाने के लिए ड्राइवर यूज़ किया जाता है। RS-232 ये पिन यूज़। Then next क्या है, in 1963 it was modified and called a RS-232A। 1960 में क्या किया, इसको थोड़ा मॉडिफाइड किया गया और इसका नाम फिर थोड़ा सा चेंज किया, मतलब एडिशन किया। क्या बनाया नाम, RS-232A बनाया। Then again फिर RS-232B बन गया उसका नाम। Then next फिर RS-232C बन गया। ऐसे इसके नाम चेंज होते गए। ओके, और ये सब कब हुआ, 1965, 69 रिस्पेक्टिवली, ऐसे आगे आगे बंद होते गए, जैसे जैसे उसमें मॉडिफिकेशन होते गए वैसे। लेकिन इस बुक में हम लोग, मतलब ये हम लोग अभी जो ले रहे हैं इसमें स्टडी क्या करने वाले हैं, सिर्फ RS-232 जो सिंपली जो था RS-232 उस पर स्टडी करेंगे। Today RS-232 is most widely used serial input output interfacing standard. Okay, तो आज के इसमें क्या है, RS-232 बहुत स्टैंडर्ड बन चुका है। ओके ना, ये इनपुट आउटपुट है, इनपुट आउटपुट स्टैंडर्ड है। This standard used in PCs numerous types of equipment. तो ये जो स्टैंडर्ड है एक्चुअल में पीसी में यूज़ होता है और अलग-अलग इक्विपमेंट यूज़ होता है। आप देख सकते हो कि लैपटॉप देखा होगा आपने, पीसी देखा होगा, तो उसमें ऐसी पिन रहती है। ओके, जहाँ पे ये कनेक्ट होता है ना, वहाँ पे उसे वो फीमेल जैक होता है, दूसरा साइड का रहता है वो मेल रहता है जो हम अपने पास रहेगा। ओके, वो उससे कनेक्ट करना पड़ता है। Then next क्या है, however since the standard was set long before the advent of the TTL logic family, Its input and output voltage levels are not T T L compatible. मतलब इसका क्या है, देखो ये भले ही हम लोग यहाँ पे T T L logic family से आता है, पर ये इनपुट और आउटपुट वोल्टेज लेवल है ना, वो टी टी एल कंपेटेबल नहीं है इसका। ओके, ये चीज़ है इसमें। देन नेक्स्ट क्या है, in RS-232 और one is represented by minus three to minus twenty five volt. मतलब इसका जो वन रहता है ना, मतलब हाई लॉजिक लेवल, वो क्या रहता है एक्चुअल में minus three to twenty minus twenty five volt रहता है। बट जो इसका जीरो रहता है, वाइल जीरो बिट है ना, उसका जीरो बिट वो एक्चुअल में कितना है, minus plus three to plus twenty five. तो ये रेंज कितना हो गया, माइनस थ्री से लेके माइनस ट्वेंटी फाइव एक रेंज हो गया। मतलब देखो अगर हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करें ऐसा, तो बीच में जो होता है वो एक्चुअल में कितना रहता है, जीरो, यहाँ पे जीरो होगा। और जो प्लस पॉजिटिव वैल्यू है वो यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे मैं प्लस थ्री लिख दूंगा, यहाँ पे बहुत आगे जाएंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा अपने को प्लस ट्वेंटी फाइव। ओके, तो ये प्लस ट्वेंटी फाइव यहाँ पे हो गया, ये प्लस थ्री हो गया यहाँ पे। ओके, तो ये प्लस थ्री है, प्लस ट्वेंटी फाइव इस साइड हो गया। और वही इस साइड जाएंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, माइनस थ्री। ओके, और यहाँ पे बनेगा ये minus twenty five. Okay, plus three plus twenty five minus three minus twenty five. Okay, ये RS-232 में बनेगा। तो अभी क्या हो गया, इसके लिए देखो क्या बताया इन्होंने, माइनस थ्री से लेके माइनस ट्वेंटी फाइव इतना पार्ट के लिए क्या है, वन है। ओके, बीट वन यहाँ पे काम कर रहा है, और इतने पार्ट के लिए क्या काम कर रहा है, बीट जीरो है। ओके, बट ये बीच का तो रह गया ना, ये इसमें कुछ भी नहीं है। ओके, तो ये क्या हो गया, एक्चुअल में अनडिफाइंड बन गया। माइनस थ्री से लेके प्लस थ्री का पार्ट है वो अनडिफाइंड बन गया है। ओके, तो इसी रीज़न के लिए देखो क्या बना है, फॉर दिस रीज़न, ये निकाल देता हूँ मैं, ठीक है ना, मतलब पढ़ने के लिए बराबर होगा। To connect RS-232, for this reason to connect RS-232 to a microcontroller system, मतलब इसी रीज़न के लिए क्या किया, RS-232 we must use voltage converter such as, इसलिए हमें एक वोल्टेज कन्वर्टर की यूज़ करनी पड़ेगी। उसको क्या है बोलते हैं मैक्स टू थर्टी टू, एक नया और एक आया वोल्टेज कन्वर्टर हो गया MAX two thirty two, to convert the T T L logic levels to RS-232 voltage levels. Okay, तो वो क्या करता था, टी टी एल के लॉजिक लेवल्स जो बनते थे उसको RS-232 के वोल्टेज लेवल्स में कन्वर्ट कर देता था, या फिर वोल्टेज लेवल्स रहेंगे तो उसको टी टी एल में कन्वर्ट कर देता था। इसलिए ये मैक्स टू थर्टी टू या ऐसे चिप्स भी यूज़ किया जाए। तो इसलिए मैक्स टू थर्टी टू IC chips को एक्चुअल में क्या बोला जाता है, लाइन ड्राइवर्स बोला जाता है, क्योंकि RS-232 के साथ ही काम कर रहा है, उसके जैसा ही काम कर रहा है। ओके, इसलिए उसको लाइन ड्राइवर्स भी बोला जाता है।
तो यही चीज़ है, इस, इसको बोला जाता है RS-232। अभी नेक्स्ट देखते हैं RS-232 के पिन्स कौन से कौन से रहते हैं। तो आगे एक टेबल देखेंगे हम लोग, उसमें पिन्स मिल जाएंगे आपको। और RS-232 cable commonly refer to as the DB twenty five connector, मतलब यहाँ पे 25 देखो पिन्स है टोटल। ओके, ऊपर के साइड, अ, साइड से 9 होंगे, अ, 9 नहीं होंगे। देखो टोटल अगर आप देखोगे ना तो एक साइड 30 रहते, एक साइड 12 रहते, ऐसा कुछ, तो फिर वो, अ, टोटल 25 बन जाएंगे। और उसमें भी क्या रहता है देखो, D B twenty five P refers to plug connector male. Okay, जो पी है D B twenty five P वो एक्चुअल में क्या मेल के लिए। ओके, ट्वेंटी जो कनेक्टर मेल रहेगा ना उसको मेल बोला जाता है। तो मतलब इस तरह का जो रहता है ना वो ऊपर के साइड आया हुआ। और जो फीमेल वाला रहेगा ना D B twenty five S is for the socket connector female, मतलब सॉकेट जैसा रहेगा कि उसके अंदर फिर हम लोग, अ, उसको कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, उसको कनेक्ट करना होता है। Then next क्या है, since not all the pins are used in PC cables, IBM introduced the DB nine version of the serial input output standard. तो देखो कैसा है, ऑल पिन्स हम लोग पीसी में कनेक्ट नहीं करते, ओके ना, but IBM introduced in the DB nine version of the serial input output standard. मतलब इसलिए इसने छोटा सा भी एक बनाया, डीबी नाइन वर्जन भी बनाया जिसमें 9 पिन्स होंगे टोटल। ओके, अ, वो उसका भी आगे हम लोग पिन देखेंगे वो एक्चुअल में कैसे दिखता है। ओके, तो ये एक्चुअल में फिगर है देखो, इसमें यहाँ पे जो पिन्स कनेक्टेड है देखो 25 पिन्स है टोटल, यहाँ से 1 टू 13 ऊपर के साइड है, फिर यहाँ पे 14 टू 25 यहाँ से नीचे के साइड। ओके, तो अभी नेक्स्ट देखते हैं ये सारे पिन्स के क्या नाम है क्या वो सब भी देखेंगे। तो देखो यहाँ पे पिन डायग्राम दिखाया गया है। तो देखो यहाँ पे D B twenty five pin का यहाँ पे दिखाया गया है। देखो अभी मेल हो या फीमेल हो, पिन का जो एक्चुअल में फंक्शनिंग यही रहता है। ओके ना, तो देखो पिन्स में देखो क्या है, पिन नंबर देखो जो फर्स्ट पिन है उसको बोला जाता है प्रोटेक्टिव ग्राउंड, वो एक्चुअल में ग्राउंड का काम कर रही है। ओके, then next है वो ट्रांसमिटेड डेटा, सेकेंड है वो, फिर थर्ड है वो रिसीव डेटा का काम, then fourth request to send रहता है, then fifth है वो क्लियर टू सेंड, ओके वो क्लियर करने का काम, then, uh, six है वो डेटा सेट रेडी, अगर रेडी है कि नहीं वो देखेंगे। और जो सेवेंथ है वो क्या करेगी, सिग्नल ग्राउंड, ओके ना, कॉमन रिटर्न, ये भी मतलब ग्राउंड का ही काम कर रहा है सेवेंथ भी। और रिसीव लाइन सिग्नल डिटेक्टर, ये एक्चुअल में एट्थ पिन है वो, मतलब ये सिग्नल रिसीव करने के बाद ये एक्टिव होगी, ओके ना, डिटेक्ट करने का काम करेगी। और 9 है और 10 है वो एक्चुअल में वोल्टेज लेवल से प्लस और माइनस का। ओके, 11 पिन कुछ नहीं है देखो यहाँ पे।
Then twelfth है वो secondary received line signal detector है ओके जो पहला एक देखा ना, वो एक रिसीव्ड लाइन सिग्नल डिटेक्टर था, ये भी वही है, बस इसका ये सेकेंडरी है ओके उसके बाद ये यूज़ होता है। Then secondary clear to send मतलब पहले क्लियर टू सेंड था, अब ये वापस सेकेंडरी आ गया। वैसा ही सेम यहाँ पे भी वही है, देखो सेकंड पिन ट्रांसमिट डेटा था तो ये फोर्टीन है, वो सेकेंडरी ट्रांसमिटेड है। Then D C transmitter signal element timing ये भी एक है fifteen number pin then again secondary receive data भी है ओके ना? ट्रांसमिटेड डेटा हो गया, वैसे ही रिसीव डेटा का भी सेकेंडरी है। Receiver signal element timing okay ना? जो रिसीवर ये सब रिसीविंग प्रोसेस में यूज़ होता है ओके एटीन नंबर पिन भी देखो कुछ नहीं है। Then next क्या है? रिक्वेस्ट टू सेंड जो था ना हमारा फोर्थ नंबर पिन वैसे ही नाइनटीन का भी वो है वो है सेकेंडरी रिक्वेस्ट टू सेंड है। Then data terminal ready okay data set ready था सिक्स का, और ये ट्वेंटी का डेटा टर्मिनल रेडी है ओके मतलब डेटा रिसीविंग के टाइम पे ये यूज़ होगा। Signal quality detector okay signal की क्वालिटी कैसी है वो डिटेक्ट करने के लिए भी एक पिन है that is a number twenty one then next क्या है रिंग इंडिकेटर है ओके देन ट्वेंटी थ्री है जो वो एक्चुअल में क्या है डेटा सिग्नल रेट सिलेक्टर है ओके डेटा का रेट सिलेक्टर है। Then D T okay ना, ये भी है ट्रांसमीटर सिग्नल एलिमेंट टाइमिंग ये हम लोग डी सी और डी टी आगे देखेंगे टॉपिक है। देन देखो यहाँ पे D B nine mail point तो ये भी इसका भी पिन्स देखेंगे डी बी नाइन के कौन से कौन से पिन्स वहाँ पे एक्चुअल में यूज़ किए जाते हैं। तो डी बी नाइन के कौन से कौन से पिन्स है, देखो इसमें नाइन पिन्स होते हैं टोटल डी बी नाइन के लिए ओके तो इन नाइन पिन्स में देखो क्या क्या है, पिन वन जो है वो एक्चुअल में बोला क्या जाता है उसको data carrier detect okay pin one को क्या बोला जाता है, डेटा कैरियर डिटेक्ट, जो एक्चुअल में कैसे दिखाया जाता है, डी सी डी से दिखाया जाता है ओके तो यहाँ पे दिखाया गया है देखो डी सी डी से ओके ये है एक्चुअल में data connector detect, data carrier detect okay जो एक्चुअल में कैरियर जो रहता है जिसमें से डेटा एक्चुअल में ट्रांसफ़र होता रहता है उसको डिटेक्ट करेगा। देन सेकेंड क्या है देखो आर एक्स डी लिखा हुआ है, आर एक्स डी मतलब ये एक्चुअल में रिसीव डेटा का पिन है ओके डेटा रिसीव करने के लिए ये पिन एक्टिव होगा। Then transmit data, pin three है ना वो ट्रांसमिशन का काम करेगी, तो यहाँ पे देखो ये टी एक्स डी है ना वो ट्रांसमिट का काम करेगा टी एक्स डी। देन फोर्थ क्या है D T R, D T R मतलब क्या है data terminal ready okay data actual में रेडी है कि नहीं, टर्मिनल पे आया कि नहीं, वो एक्चुअल में बताने का काम कौन है, डी टी आर पिन का। देन फिफ्थ जो है वो एक्चुअल में ग्राउंड है हमारा ओके सिग्नल ग्राउंड है। देन जो आ, हमारा कौन सा हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो अभी कौन सा है सिक्स पिन है। सिक्स क्या है D S R, D S R actual में क्या है data set ready okay data का सेट हुआ कि नहीं ओके ना, वो एक्चुअल में तो वो बताएगा कि वहाँ से डेटा ट्रांसफ़र होने के लिए रेडी है कि नहीं, वो इससे पता चल जाएगा।
देन नेक्स्ट क्या है, सेवन पिन है, वो क्या है R T S. R T S actual में क्या है, रिक्वेस्ट टू सेंड। ओके, जब पिन सेवन है वो एक्चुअल में क्या है, रिक्वेस्ट टू सेंड है। तो हमें इससे पता चल जाएगा कि हमारे डेटा है वो सेंड करने के लिए वहाँ पे पहले रिक्वेस्ट करेगा, तो ये इसके थ्रू ही होगा, request to send. Okay, then next क्या है, एट नंबर पिन है, वो क्या है, C T S. C T S मतलब एक्चुअल में क्या रहता है, क्लियर टू सेंड। ओके, मतलब सेंड करने के लिए पहले हमें वहाँ पे क्लियरिंग पहले करना पड़ेगा। ओके, एंड देन हाँ न्यू डेटा वहाँ पे ट्रांसफ़र होने के लिए स्टार्ट हो, रेडी हो जाएगा। देन अभी लास्ट पिन है, देखो नाइन नंबर का पिन है, वो क्या है एक्चुअल में आर आई लिखा हुआ है। आर आई मतलब रिंग इंडिकेटर है। ओके, इंडिकेट करने के लिए वहाँ पे ये यूज़ होता है। डेटा जब ट्रांसमिट होना स्टार्ट हो जाएगा तभी ये एक्चुअल में यूज़ होता है। Okay, so this is all about the RS-232 pin out. Okay, तो हमने डी बी नाइन का भी देखा, डी बी ट्वेंटी फाइव का भी देखा, और एक्चुअल में दिखता कैसे है, देखो ये डी बी नाइन का स्ट्रक्चर ऐसा रहता है, इसमें नाइन पिन है टोटल। वही हम लोग अगर डी बी ट्वेंटी फाइव का देखेंगे तो इस तरह के रहता है। देखो ये ट्वेंटी फाइव पिन का पूरा स्ट्रक्चर है दोनों भी, तो ये चीज़ है। देन अभी नेक्स्ट देखते हैं, देखो डेटा कम्युनिकेशन क्लासिफिकेशन। तो डेटा कम्युनिकेशन जो हमने देखा, तो डेटा कम्युनिकेशन उसका एक अलग से क्लासिफिकेशन भी किया जाता है। तो वो कैसे देखो, current technology classifies data communication equipment as, जो नया जो टेक्नोलॉजी अभी चल रहा है वो एक्चुअल में हमारे डेटा कम्युनिकेशन जो है इक्विपमेंट है उनको दो कैटेगरी में वो क्लासीफाई करता है। कौन से कौन से है, सो फर्स्ट जो है उसको बोला जाता है D, D T E. Okay, D T E मतलब क्या होता है, data terminal equipment. Okay, terminal पे यूज़ होता है। और, और दूसरा जो है वो क्या है, D C E, that is a data communication equipment, communication के लिए यूज़ होते हैं। तो डी टी ई एक्चुअल में क्या है, D T E refers to terminals and computers. Okay, terminals और कंप्यूटर्स के लिए रिफर किए जाते हैं that send and receive data. Okay, D T E का ये रिफर करता है कि वो टर्मिनल्स या फिर कंप्यूटर्स में यूज़ किए जाते हैं, send and receive data, send और रिसीव करने के लिए इसका मोस्टली यूज़ किया जाता है। वाइल D C E, D C E का भी देखो क्या है, while D C E refers to communication equipment such as modems. Okay, modem के लिए यहाँ पे यूज़ किया जाता है कम्युनिकेशन इक्विपमेंट that are responsible for transmission. Okay, जो एक्चुअल में ट्रांसमिट करने के लिए, डेटा ट्रांसमिट करने के लिए एक्चुअल में यूज़ किए जाते हैं।
ओके, तो ये उनको डी सी बोला जाता है, जो कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे मोस्टली यूज़ किए जाते हैं। देन वहाँ पे हमने टेबल देखा, RS-232 पिन्स देखे डी बी ट्वेंटी फाइव के। ओके, ये सब जो पिन्स थे वो डी बी ट्वेंटी फाइव के पिन्स थे। ये जो पिन्स थे सब डी बी ट्वेंटी फाइव के पिन्स है, ट्वेंटी फाइव पिन्स है टोटल। इसका हर एक का आप देख सकते हो कि कैसे कैसे वर्किंग किया जाए इसके पिन आउट से। ओके, कुछ कुछ पिन्स तो कॉमन सी है, बस उसमें एक पहला पिन है, देन सेकेंड उसका सेकेंडरी है। ओके, इस तरह से भी है। देन सेकेंड देखो क्या है, notice that all the RS-232 pin function definitions of pin description, मतलब वो अभी हमने देखा जो टेबल्स में इसके पिन फंक्शन के साथ सारे पिन आउट्स हमने देखे कि कौन से कौन से क्या काम कर रहे हैं डी टी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, उसमें डी टी और डी सी ऐसे दोनों पॉइंट्स थे, तो वही है एक्चुअल में। Then the simplest connection between a PC and microcontroller requires 3 pins. Okay, तो अगर सिंपलेस्ट कनेक्शन हम देखेंगे पीसी और Microcontroller में तो उसके लिए हमें तीन पिन्स मेनली रखती है। तो तीन पिन्स कौन से कौन से हैं, T X D, R X D and ground. मतलब कैसे होता है सिंपलेस्ट कनेक्शन, इस तरह से ऐसे दोनों साइड पीसी रहेंगे। यहाँ पे हो गया पीसी और एक साइड Microcontroller, तो यहाँ पे एक टी एक्स डी रहेगा, टी एक्स डी, और यहाँ पे एक आर एक्स डी रहेगा। Okay, R X D same यहाँ पे भी एक आर एक्स डी रह सकता है, एक टी एक्स डी रहेगा, और वो दोनों ऐसे क्रॉस में ऐसे कनेक्ट होके ऐसा होंगे, इस तरह से कनेक्शन होता है। मतलब टी एक्स डी ऊपर भी रहता है, किसी में आर एक्स डी नीचे रहेगा। ओके, तो इस तरह से ये इंटर, ये सिंपलेस्ट कनेक्शन बोलते हैं इसको। ओके, ज़्यादा कुछ नहीं होगा, ग्राउंड रहेगा, वी सी सी रहेगा। ओके, इसको बोला जाता है सिंपलेस्ट कनेक्शन। ओके, तो ये एक्चुअल में हमारा डेटा कम्युनिकेशन क्लासिफिकेशन पार्ट यहाँ पे, अ, क्लियर हो जाता है। So this is, uh, all about the today's lecture. Uh, so if you have any doubt you can ask. Uh, I hope you have cleared all these things about the today's lecture. Uh, thank you very much.